जाई गुरू परमप्रम्र सेशी ठाकरून गुल्चंद्रजी के स्रियस्त लिखीत सत्यनिसरन के हिंदियों अनुबाद भाग्यां काम करते जाओ किन्तु आबद ना हुना यदि विशय के परिवतन से तुमारे घृत्या में परिवतन आ रहा है समझ सको और वो परिवतन तुमारे लिए बंचनिया नहीं है तो ठीक जानो तुम आबद हुए हो किसी प्रकर के संस्कार में ही आबद मात्र हो एक मात्र परमपुरुस के संस्कार को छोड़कर और सभी बंधन है तुमारे दर्सन की ज्यान की दूरी जितनी है अदुरुस्ट या भाग्या ठीक उसके आगे है देख नहीं पाते हो जान नहीं पाते हो इसलिए अदुरुस्ट है अपने सैतन आंकारी अहमक में को निकल बाहर करो परमपिता की इच्छा पर तुम चलो अदुरुस्ट कुछ भी नहीं कर सकेगा परमपिता की इच्छा ही है अदुरुस्ट अपने सभी अवस्ताओं में उनकी मंगल इच्छा समझन की जश्टा करो देखना कातर नहीं होगे बरम खुदय में सवलत आईगी दुख में भी आनंद पाऊगे काम करते जाओ अदुरुस्ट सोचकर हतास मत हो जाओ आलसी मत बनो जैसा काम करोगे तुमारे अदुरुस्ट वैसे ही बनकर दुरुस्ट होंगे साथ कर्मी का कभी भी अकल्यान नहीं होता चाहे एक दिन पहले या पीछे परम पिता के और देख कर काम करते जाओ उनकी इच्छाई ये अदुरुस्ट उसे छोड़ कर और एक अदुरुस्ट फदुरुस्ट बना कर बेवकुप बनकर बेठे मत रहो बहुत से लोग अदुरुस्ट में नहीं है ये सजकर पतवार छोड़ कर बेठे रहते है जबकि निर्भराता भी नहीं है आंत में सारा जिबन दुर्दस में कड़ते है ये सब बेवकुप है तुमारे मेपन जाते ही अदुरुस्ट खतम हुआ दसन भी नहीं अदुरुस्ट भी नहीं जैगुरु